दोस्तों, आप सभी का OnlytopStudy चैनल पर स्वागत है। आज की Test Your Knowledge की वीडियो में हम देखने वाले हैं GK के टॉप 55 क्वेश्चन आंसर्स, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेंगे। इस प्रकार के क्वेश्चंस परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाते हैं, तो आप इस वीडियो को बड़े ध्यान से पूरा एंड तक देखिएगा। पहला क्वेश्चन है, पोखरण में किस वर्ष पहला परमाणु परीक्षण आयोजित किया गया था? अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता होगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 1974 में, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 1 का। दूसरा क्वेश्चन आता है, आम आदमी पार्टी का गठन किस वर्ष में किया गया था? तो दूसरे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? 2012 में, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 2 का। तीसरा क्वेश्चन आता है, एक नवजात शिशु के शरीर में कितनी हड्डियाँ होती हैं? ये वाला क्वेश्चन बहुत ही कॉमन है और मेरे हिसाब से सभी स्टूडेंट को पता होना चाहिए। देखिए, नवजात शिशु में दोस्तों 300 से लेकर के 350 हड्डियों तक हो सकती हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा। अगर पूछा जाए कि एक वयस्क, अ, मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डियां होती है, तो 206 होती है दोस्तों, ठीक है। और एक बच्चे के शरीर में 350 तक हो सकती है मैक्सिमम। क्वेश्चन नंबर 4 है दोस्तों, भूटान की राजधानी कौन सी है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा जोंगखा, यानी कि राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। आप खुद भी ट्राई करते रहिए और क्वेश्चंस के आंसर कमेंट बॉक्स में बताते रहिएगा। पांचवा क्वेश्चन है, सफेद रेगिस्तान भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें स्थित है? दोस्तों पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा गुजरात में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 5 का। और देखिए 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की जो PDF है वो मात्र वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ में आप परचेज कर सकते हैं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये सभी PDF को आप सेपरेट अलग-अलग से भी डाउनलोड कर सकते हैं और इनका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर हमारी वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, इन सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन लेने के लिए, प्लेलिस्ट से पढ़ने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करिए। नि-, नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली सारी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। छठा क्वेश्चन है, भारत सरकार ने भारत में कितनी नदियों को प्रमुख नदियों के रूप में वर्गीकृत किया है? दोस्तों छठे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल 12 नदियों को, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 6 का। क्वेश्चन नंबर 7 आता है, शिक्षा का अधिकार कब मौलिक अधिकार बना है? तो सातवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा अप्रैल 2010 में, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 7 का। क्वेश्चन नंबर 8 आता है, प्याज किसका परिवर्तित रूप है? आठवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल तने का, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर नाइन आता है, निम्न में से किसने पहली बार कहा कि पृथ्वी गोल है? और मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये क्वेश्चंस अच्छे लगते हैं और Test Your Knowledge ये वीडियो आपको अच्छी लगती है, डेली ये Test Your Knowledge लगाने में मज़ा आता है, वीडियो को लाइक कर दिया करें, अपने हर एक दोस्तों को हर एक ग्रुप में शेयर कर दिया करें। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? अरस्तु ने, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर नाइन का। क्वेश्चन नंबर टेन आता है, प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है दोस्तों नौ जनवरी को, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर दस का। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आता है, फतेहपुर सीकरी की स्थापना किसने की थी? दोस्तों फतेहपुर सीकरी की स्थापना अकबर द्वारा की गई थी, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। दोस्तों बारहवां क्वेश्चन आता है, गोबर गैस यानी कि बायोगैस में सबसे ज्यादा कौन सी गैस पाई जाती है? दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, एक्चुअल में यहाँ पे मीथेन होगा, ये करेक्ट कर लेना। मीथेन दोस्तों सबसे अधिक पाई जाती है, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर बारह का। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आता है, हरिद्वार किस नदी के तट पर स्थित है? तो मेरे प्यारे दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर क्या रहेगा? गंगा, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आता है, टिम साउथी किस देश की खिलाड़ी है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा न्यूजीलैंड की, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का। अगला क्वेश्चन आता है, मिनी माता रोग का कारण क्या है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा आ, ये पारा होगा यार, इसको भी करेक्ट कर लेना, पारा, ठीक है। तो right answer is option A, ये आपको याद रखना है। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, वॉर एंड पीस नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा लियो टॉलस्टॉय, यानी कि right answer option A right answer रहेगा सिक्सटीन का। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, अरुण यानी कि यूरेनस की खोज किसने की थी? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा हर्शेल ने, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर एटीन आता है, भारत में खनिज तेल के भंडार मुख्यतः किस प्रकार की चट्टानों में पाए जाते हैं? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा अवसादी चट्टान, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर एटीन का। दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आता है, प्रसिद्ध स्वर्ण मंदिर यानी कि गोल्डन टेम्पल निम्नलिखित में से किस झील के मध्य में स्थित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अमृत सरोवर झील, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आता है, 1969 में निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति अपोलो 11 अंतरिक्ष उड़ान के चालक दल में शामिल था? और इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा नील आर्मस्ट्रॉन्ग, यानी कि right answer C right answer रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, ऑक्सीजन के संपर्क में आने से बचाने के लिए सोडियम धातु को किसके भीतर रखा जाता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा केरोसिन के अंदर, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का। कैच मेमोरी क्या होती है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल रैंडम एक्सेस मेमोरी, यानी कि RAM, option B right answer रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन हरियाणा हरिकेन के नाम से भी जाना जाता है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा कपिल देव, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का। अगला क्वेश्चन आता है, सिग्मो क्या है? दोस्तों सिग्मो है गोवा का वसंत ऋतु का महोत्सव, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, ये आपको याद रखना है 24 का सही आंसर। क्वेश्चन नंबर 25 है, स्टेनलेस स्टील का आविष्कार किसने किया था? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल हैरी ब्रियली, यानी कि right answer is option C, ये आपको याद रखना है। छब्बीसवां क्वेश्चन है, मानव शरीर में दो हड्डियां आपस में कैसे जुड़ी होती हैं? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, इसको बोलते हैं अस्थिबंध या फिर लिगामेंट, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन आता है, दाब का एसआई मात्रक क्या होता है? दोस्तों दाब का एसआई मात्रक होता है न्यूटन प्रति वर्ग मीटर, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। दोस्तों अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि किसने दी थी? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा महात्मा गांधी जी ने, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 1950 में, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, मेक इन इंडिया का प्रतीक यानी कि लोगो किसका बना है? तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कोक्स से बने शेर का, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टी का। अगला क्वेश्चन आता है, स्ट्रेट ड्राइव पुस्तक के लेखक कौन हैं? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा सुनील गावस्कर, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का।
अगला क्वेश्चन आता है, मुस्कुराते बुद्ध यानी कि स्माइलिंग बुद्धा किसके लिए कोड नाम था? 32 का दोस्तों राइट आंसर रहेगा, बिल्कुल सही है। अगर आप लोगों ने यहाँ पर ऑप्शन ए राइट आंसर लगाया है, भारत द्वारा 1974 में किए गए पोखरण फर्स्ट परमाणु परीक्षण का, ठीक है, ए राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 33 है, एक मानव जीव में औसतन कितनी स्वाद कणिकाएं मौजूद होती हैं? 33 का दोस्तों राइट आंसर रहेगा 2000 से लेकर के 8000 तक, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 33 का। क्वेश्चन नंबर 34 है, चलती लिफ्ट में व्यक्ति के वजन पर क्या असर होगा? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बढ़ या घट सकता है, डिपेंड करता है कि लिफ्ट ऊपर को जा रही है नीचे को जा रही है। क्वेश्चन नंबर 35 है, आ, पानीपत के तीसरे युद्ध में अहमद शाह अब्दाली से किसने युद्ध किया था? तो 35वें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल अहमद शाह अब्दाली से दोस्तों युद्ध किया था मराठों ने, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा 35वें क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन आता है, मलेशिया के झंडे में लाल और सफेद रंग की कितनी पट्टियाँ बारी-बारी से शामिल हैं? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का राइट आंसर बी हो जाएगा 14। ठीक है जी, ये आपको याद रखना है। सेशन अच्छा लग रहा है लाइक कर देना, और अगर आपको ये क्वेश्चंस का लेवल सही लग रहा है, वैसे तो मैंने जो 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की PDF बनाई है उसमें मैंने इससे भी अच्छे अच्छे जो एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस हैं वो उसमें कलेक्शन दिया है। अगर आप उसको उससे पढ़ते हैं तो सारे क्वेश्चंस के आंसर आप लोग कर सकते हैं। थर्टी सेवन क्वेश्चन हमारा है कि भारत का कौन सा राज्य जूट का सबसे बड़ा उत्पादक है? दोस्तों ये हो जाएगा पश्चिम बंगाल, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा थर्टी सेवन का। थर्टी एट आता है, आइंस्टीन का विशेष सापेक्षता का सिद्धांत सबसे पहले किस काल में प्रस्तावित किया गया था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 1905 में, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 38 का। अगला क्वेश्चन आता है, ग्राफीन क्या है? दोस्तों ग्राफीन है कार्बन का अपरूप, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 39 का। क्वेश्चन नंबर 40 आता है, अंतरिक्ष की यात्रा करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा यूरी गागरिन, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 41 है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यानी कि एच सी आई का लिटमस पेपर पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा नीला को लाल कर देगा, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा 41 का। क्वेश्चन नंबर 42 है 1998 में पोखरण परीक्षण के समय भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री कौन थे? तो 42 का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? अटल बिहारी वाजपेयी जी, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 42 का। क्वेश्चन नंबर 43 है, डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है? तो देखिए डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कई बार एग्जाम में आ जाता है, जिनेवा स्विट्जरलैंड में, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 43 का। क्वेश्चन नंबर 44 है, बाबर ने मुगल वंश की स्थापना कब की थी? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा 1526 ईस्वी में, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 44 का। अगला क्वेश्चन आता है, चरक संहिता चिकित्सा की किस शाखा से संबंधित है? क्वेश्चन नंबर 45 का दोस्तों राइट आंसर रहेगा आयुर्वेद की, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 45 का। क्वेश्चन नंबर 46 है, प्रसार भारती एक स्वायत्त यानी कि एटोनॉमी निकाय है जिसके अंतर्गत आता है। तो दोस्तों प्रसार भारती के अंतर्गत क्या-क्या आता है? ऑल इंडिया रेडियो और दूरदर्शन दोनों ही आते हैं, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 46 का। अगला क्वेश्चन आता है, चौक का रासायनिक नाम क्या है? दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा कैल्शियम कार्बोनेट, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 47 का। अगला क्वेश्चन आता है कि मोस्ट स्पेस टेलीस्कोप किस देश का है? तो 48 का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल कनाडा का, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 48 का। अगला क्वेश्चन आता है, आर्कपेलगो क्या है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? ये है द्वीपों का समूह या श्रृंखला या संघ या संग्रह, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 49 का। अगला क्वेश्चन आता है, यारलग सांगपो का प्रचलित नाम क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा 50 का दोस्तों ब्रह्मपुत्र, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 50 का। क्वेश्चन नंबर 51 है, निम्न में से किस राज्य में प्रतिवर्ष लोसांग महोत्सव आयोजित किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ये आयोजित किया जाता है सिक्किम में, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी सॉरी 51 का। क्वेश्चन नंबर 52 है, 1998 में पोखरण में भारत द्वारा किए गए परमाणु परीक्षण का कोड क्या था? 52 का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ऑपरेशन शक्ति, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 52 का। क्वेश्चन नंबर 53 है, निम्नलिखित में से कौन सा कृत्रिम पेड़ है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा जयपुर फुट, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन आता है कि दबाव को किससे मापा जाता है? दोस्तों दबाव को मापा जाता है बल एवं क्षेत्रफल से, यानी कि राइट आंसर आपका डी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 54 का। क्वेश्चन नंबर 55 है, लोकसभा में अधिकतम कितने सदस्य होते हैं जो राज्यों के क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्रों में प्रत्यक्ष चुनाव द्वारा चुने जाते हैं? तो 55 का दोस्तों राइट आंसर रहेगा। देखिए अगर केवल यहाँ पे बात की गई ना राज्यों की दोस्तों तो 530 हो जाएगा, ठीक है, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 55 का। अब एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछता हूं जिसका आंसर हर एक स्टूडेंट को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। क्वेश्चन है, चलती लिफ्ट में व्यक्ति के वजन पर क्या असर होगा? मैं आशा करता हूं कि आप लोग इसको जितना डिटेल में बता सकते हैं जरूर बताएंगे और इसका आंसर सही सही कमेंट बॉक्स में सभी स्टूडेंट बताएंगे। वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में एक छोटा सा कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो पसंद आई लाइक करिए, शेयर करिए अपने हर एक ग्रुप में, जो भी दोस्त आपके भाई बहन जो भी किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं जरूर उन तक इस वीडियो को पहुंचाइए। और रेगुलर रहिए, नौ बज के पंद्रह मिनट पर हर रोज़ एक वीडियो आपको मिलती है, दोपहर में भी एक वीडियो मिलती है और सुबह मॉर्निंग में भी, और Current Affairs की Topic Wise वीडियो मैं जल्दी स्टार्ट करने वाला हूँ। 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की PDF आप अलग से भी डाउनलोड कर सकते हैं, मतलब सब्जेक्ट वाइज भी, या फिर सारे सब्जेक्ट की एक साथ डाउनलोड करना चाहते हैं तो one seventy five rupees paid करके आप इसको परचेज कर सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स या वेबसाइट या फिर व्हाट्सअप से आप इसको डाउनलोड दोस्तों कर सकते हैं, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेना, आगे की सारी वीडियोस मिल जाएंगी। Thank you so much, bye bye and take care, ख्याल रखिए अपना।